नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है ईश्वर परम दयालु एवं सबसे महान है, स्वामी चित्तेश्वरानंद। वैदिक साधन आश्रम तपोवन में सामवेद पारायण यज्ञ संपन्न हुआ। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन प्रसंगों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। वैदिक साधन आश्रम तपोवन देहरादून में सात दिवसीय सामवेद पारायण यज्ञ और गायत्री यज्ञ सोमवार दिनांक दो ग्यारह दो हज़ार बीस से आरंभ होकर रविवार दिनांक आठ ग्यारह दो हज़ार बीस को निर्विघ्न संपन्न हुआ। समापन दिवस पर प्रातः सात बजे से प्रातः नौ बजे तक यज्ञ संपन्न किया गया। इस यज्ञ के अनंतर यज्ञ की पूर्णाहुति, बलिवेश देवेश यज्ञ, यजमानों को आशीर्वाद, सामूहिक यज्ञ प्रार्थना, शांतिपाठ आदि की क्रियाएं भी संपन्न की गईं। इसके बाद सभी यजमानों एवं यज्ञ में उपस्थित धर्म प्रेमियों ने यज्ञ के ब्रह्मा स्वामी चित्तेश्वरानंद सरस्वती से आशीर्वाद लिया। यज्ञ कराने वाले सभी लोगों व विद्वानों से आशीर्वाद लेते हुए अपनी श्रद्धा के अनुसार उन्हें कुछ द्रव्य आदि भेंट किए। भजन और व्याख्यान का कार्यक्रम आश्रम के सभागार में प्रातः दस बजे से आरंभ हुआ। यज्ञ की पूर्णाहुति के बाद स्वामी चित्तेश्वरानंद जी ने सभी यजमानों की ओर से ईश्वर से सामूहिक प्रार्थना भी की। उनकी प्रार्थना में ईश्वर को संबोधित कर कहा गया कि हे परमेश्वर, आप परम दयालु हो, हम आपका वंदन करते हैं, आप हमें उदार बनाएं, आप सबसे महान हैं। आपने हमें इस महान देश भारत में जन्म दिया है। यहाँ हमें शुद्ध प्राणवायु, जल, अन्न, अनेक धातुएं, अनेकानेक सुख प्रदान करने वाले पदार्थ प्राप्त हो रहे हैं। आप सब प्राणियों के जीवन का आधार हैं। आपने ही सृष्टि के आदि में आमैथुनी सृष्टि में उत्पन्न चार ऋषियों को सुख और मोक्षदायक वेदों का ज्ञान दिया था। हम लाखों वर्ष तक उस ज्ञान के आधार पर चले, विश्व के मार्गदर्शन, विश्व का मार्गदर्शन किया। बाद में वेदों के मार्ग से भटक गए। हम इसके बाद आलस्य, प्रमाद, अंधविश्वासों में फंस गए। हम देख रहे हैं कि संसार में अशांति व हिंसा फैल रही है। ऐसा अविद्या के कारण हो रहा है। हे ईश्वर, आपकी कृपा से स्वामी दयानंद के रूप में एक ऐसा महान आत्मा ने विगत शताब्दी में भारत में जन्म लिया। उसने हमें वेद ज्ञान से परिचित कराया। देश के अनेक लोगों ने उनका विरोध किया, उन्हें मार दिया गया। उसके, उनके द्वारा किया जा रहा इससे वेद जो प्रकाश का कार्य है वह अवरुद्ध हो गया। हे भगवान, हम वेदों पर चलने वाले हों, आप हमारी रक्षा करें। देश के सभी लोगों को कोरोना महामारी से रक्षा करें सभी की। देश में एक महान आत्मा को भेजिए जो ऋषि दयानंद के समान वेदों का प्रचार प्रसार करे, लोगों को वेदों से परिचित कराते हुए इसके सिद्धांतों को मनवा सके तथा इससे देश और विश्व में सद्धर्म वैदिक धर्म की स्थापना हो सके। हे प्रभु, हम आपकी कृपा से सुरक्षित रहें। आप हमारे देश के यशस्वी देशभक्त प्रधानमंत्री की रक्षा करें, उन्हें बल और शक्ति प्रदान करें। देश के प्रधानमंत्री देश को अपराध रहित करने में सफल हों। हमारा देश विश्व का उन्नत और विकसित देश बने। हमारा देश वेदों के ज्ञान से ओतप्रोत विश्व का धर्मगुरु आध्यात्मिक देश बने। हमारा देश सभी क्षेत्रों में आत्मनिर्भर हो। हम सभी देशवासी धन और ऐश्वर्य से संपन्न हो। वैदिक धर्म एवं वैदिक संस्कृति की विश्व में उन्नति हो। हम आपके ज्ञान व आनंद से सराबोर हों। हमारा यह सामवेद पारायण एवं गायत्री यज्ञ जन जन के लिए कल्याणकारी हो। देश व विश्व में सर्वत्र सुख शांति हो। हम अपनी नई पीढ़ी को वेद का संदेश दे सकें। सबका मंगल और कल्याण हो। इन्हीं शब्दों के साथ स्वामी चित्तेश्वरानंद सरस्वती जी ने अपनी प्रार्थना पूर्ण की। यज्ञ का संचालन करने वाले वैदिक विद्वान श्री शैलेश मुनि सत्यार्थी जी ने अंत में कहा कि हमारे यज्ञ के निर्विघ्न पूर्ण होने के लिए परम पिता परमात्मा का कोटि कोटि धन्यवाद है। सभागार में कार्यक्रम आश्रम के न्यासी सदस्य श्री विजय आर्य जी की अध्यक्षता में हुआ। कार्यक्रम के आरंभ में श्री रमेश चंद्र स्नेही जी ने एक भजन प्रस्तुत किया, जिसके बोल थे, वह कौन आया रोशन हो गई दुनिया जिसकी बात से। वेद की पुस्तक हाथ में लेकर हाथ में निकला था जो गुजरात से। आश्रम के मंत्री श्री प्रेम प्रकाश शर्मा जी ने आश्रम का परिचय दिया। उन्होंने बताया कि आर्य समाज के प्रसिद्ध विद्वान व सन्यासी महात्मा आनंद स्वामी जी आश्रम की स्थापना से पूर्व इस आश्रम के निकट वनों में सन उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनपचास तक योग साधना करने आया करते थे। यहाँ उनकी पसंद का साधना करने के लिए उपयुक्त स्थान था। वर्तमान में इस आश्रम को स्वामी चित्तेश्वरानंद सरस्वती जी ने अपनी साधना से पवित्र किया है। विगत अनेक वर्षों से स्वामी चित्तेश्वरानंद जी यहाँ फरवरी मार्च के महीने में चतुर्वेद पारायण यज्ञ कराते हैं। आश्रम की प्रमुख गतिविधियों में आश्रम द्वारा संचालित एक Tapovan Vidya Niketan junior high school है। इस विद्यालय में 400 से अधिक बच्चे पढ़ते हैं। उच्च शिक्षा स्तर, शिक्षकों की उत्तमता के कारण यह विद्यालय इस क्षेत्र के अभिभावकों का सबसे पसंदीदा विद्यालय विद्यालय है। आश्रम में प्रतिदिन दोनों समय यज्ञ होता है। आर्यजन के प्रसिद्ध विद्वान आचार्य आशीष दर्शनाचार्य जी आश्रम में निवास करते हैं। वर्ष में अनेक बार यहाँ युवक व युवतियों के लिए योग साधना जीवन निर्माण शिविर लग, लगाते हैं। आश्रम में एक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है जिसका नाम पवमान पवमान है। इसके बाद मंत्री जी ने आश्रम की गतिविधियों के संचालन में प्रमुख सहयोगी और साधन धर्म प्रेमियों के दान की चर्चा की और लोगों से मुक्त हस्त से आश्रम की सहायता करने का अनुरोध किया, जिससे आश्रम के सभी कार्य सुगमतापूर्वक चलते रहें। इसी क्रम में कार्यक्रम के संचालक शैलेश मुनि सत्यार्थी जी ने कहा कि हमारे देश का प्राचीन नाम आर्यावर्त है। सृष्टि के आरंभ व इसके बाद हजारों वर्षों तक आर्यावर्त के अतिरिक्त संसार में कोई देश नहीं था। हमारा संदेश था कि सब मिलकर आपस में प्रेम पूर्वक रहें, प्रीतिपूर्वक रहें। श्री सत्यार्थी ने कहा कि आर्य समाज के हम लोग एक जुगनू की तरह है, भले ही सूर्य के समान प्रकाश देने वाले नहीं बन सके, परंतु जुगनी के समान टिमटिमा तो सकते ही हैं। इसके बाद देवबंद से पधारे भजन उपदेशक श्री राजवीर आर्य जी ने भजन गाया, जिसके बोल थे, मुर्दा है वो जो स्वाभिमान नहीं, जिस हिंसा की आंखों में पानी नहीं है, विधाता मेरी कौम को क्या हो गया है, जो जिंदा तो है जिंदगानी नहीं है। श्री राजवीर आर्य के भजन के बाद द्रोणस्थली कन्या गुरुकुल की छात्रा सुश्री दीप्ति आर्या जी का व्याख्यान हुआ। उन्होंने कहा कि सामवेद उपासना का वेद है, उपासना सर्वव्यापक ईश्वर की ही की जाती है। उन्होंने कहा कि उपासना निकट बैठने को कहते हैं। संसार में मनुष्यों के कर्मों में विचित्रता है, प्रत्येक व्यक्ति को अपने कर्मों का फल मिलता है, अतः इसीलिए ही कोई राजा तो कोई रंक है। दीप्ति आर्या ने पूछा कि मनुष्य संसार का सखा, मनुष्य का संसार में कौन है? इसका उत्तर यह है कि परमात्मा ही सब प्राणियों और जीवों का सखा है। उन्होंने कहा कि परमात्मा सभी प्रकार के धन और ऐश्वर्यों को देने वाला है। परमात्मा वह है जो कभी किसी का से पराजित नहीं होता। वह हम सब मनुष्यों द्वारा स्तुति, प्रार्थना और उपासना करने योग्य है। दीप्ति आर्य जी ने कहा कि गुरुकुल में छात्रों व छात्राओं से अनुशासन व दृढ़ता से पालन कराया जाता है। उन्होंने मैत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्षा, मानवता का उल्लेख किया और इन पर विस्तार से प्रकाश भी डाला। दीप्ति आर्या ने कहा कि हमारी शिक्षा नीति हमें मानव बनने की प्रेरणा नहीं देती। आचार्य दीप्ति आर्य ने क्या कहा कि मानव बनने की प्रेरणा हमारी शिक्षा नीति हमें नहीं देती। मनुष्य संसार में खाली हाथ आता है और खाली हाथ चला जाता है। उन्होंने कहा कि वेदों के अनुसार हमें कर्म करते हुए सौ वर्ष जीने की इच्छा करनी चाहिए। हमें रात्रि शयन से पूर्व दिन में किए गए अपने कार्यों का निरीक्षण करना चाहिए। हमें सोचना चाहिए कि कहीं हम परमात्मा से दूर तो नहीं जा रहे हैं। हम सबको प्रतिदिन ईश्वर के उपकारों को स्मरण करके उसकी उपासना करनी चाहिए। उन्होंने बताया कि त्यागपूर्वक जीवन व्यतीत करना वेदों का संदेश है। दीप्ति आर्य जी ने कहा कि मनुष्य जब मरता है तो अपने साथ अपने कर्म संचय को लेकर जाता है, इसीलिए मनुष्य को शुद्ध व पवित्र कर्म ही करने चाहिए, अशुभ व पाप कर्म नहीं करने चाहिए। अपने व्याख्यान को विराम देते हुए गुरुकुली शिक्षा में दीप्ति दीक्षित स्नातिका दीप्ति आर्या जी ने श्रोताओं को कहा कि अपने जीवन को नैतिक मूल्यों से संपन्न कीजिए। प्रतिदिन प्रातः और शाम वैदिक विधि से ईश्वर की उपासना कीजिए। दीप्ति आर्या जी ने के संबोधन के बाद एक बालक ने गीत सुनाया, जिसके शब्द थे, किसी भारी भूल हुई थी क्या दिलों में ठान लिया, जब इस देश के लोगों ने पत्थर को ईश्वर मान लिया। इस गीत की उपस्थिति सभी लोगों ने पसंद किया। जितने भी उपस्थित लोग थे सभी ने इस गीत को भी पसंद किया। इसके बाद कार्यक्रम जारी रहा। इसके बाद भी इसमें मुख्यतः डॉक्टर महावीर मुमुक्षु मुरादाबाद आचार्य आशीष दर्शनाचार्य जी के व्याख्यान सहित आर्य भजन उपदेशक श्री नरेश दत्त आर्य जी के भजन हुए। इन उपदेशों और भजनों को हम एक पृथक लेख के माध्यम से प्रस्तुत करेंगे। कार्यक्रम यथा समय सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। ओम। वैदिक सिद्धांतों के लिए, प्रेरणादायक प्रसंगों के लिए, वैदिक भजनों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।